Very good morning everybody, मैं सभी का स्वागत करता हूं physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। आज बच्चों हम लोग एग्री कॉलेज के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। इसके पहले मैंने वीडियो इंजीनियरिंग के लिए बनाया था, वो वीडियो जरूर देखना, क्योंकि बच्चों आप लोगों को पता लगेगा कि कौन से कॉलेजेस है, क्या है, क्योंकि आप लोग ट्वेल्थ पास हो रहे हो तो इसका मतलब आपको आपके बहन भाई कोई भी पूछ सकता है तो पता भी होना चाहिए आपको, करना नहीं करना ये बात अलग है, ठीक है ना। तो Information होना बहुत जरूरी है। आज बच्चों जो एग्री के जो बेस्ट कॉलेज है इंडिया में, अब बोलेंगे सर महाराष्ट्र के होना चाहिए थे, तो अगर आप लोग चाहते हो कि महाराष्ट्र के best engineering sorry best agriculture college, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वो लिंक जाके ओपन करो। आपको Agriculture Colleges कौन कौन से है, कहाँ है, अपने गांव के पास कौन सी है, अपने डिस्ट्रिक्ट में कौन सा कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज कौन सा है, है ना, ये सभी बातें आपको उस वीडियो में मिलने वाली है। साथ में बच्चों यहाँ पे आप लोगों को बीएससी एग्री के बारे में डिस्कशन करेंगे। इसमें नियर अबाउटली 50 प्लस Careers Option है, उससे ज्यादा है, मतलब 50 से ज्यादा है यहाँ पे आपको Careers Option से इसमें करियर कर सकते हो। कौन कौन से करियर है, हम लोग 50 तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए मैं सॉल्यूशन आपको बता दूंगा और जो मेन मेन चीजें हैं जो हम लोग कर सकते हैं इजीली, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बीएससी एग्रीकल्चर 4 ईयर का कोर्स है बच्चों, 4 साल लगते हैं आपको। साथ में आपको बेस्ट गवर्नमेंट जो कॉलेजेस है जो इंडिया के, पूरे इंडिया के, उसमें कौन से पता होना बहुत जरूरी है भैया। किसी को लग रहा होगा कि मुझे क्या सुनने से फायदा नहीं है, ऐसे नहीं। और अगर आप लोग नए हो तो लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को और शेयर भी करना है। आज हम लोग डिटेल्स में इसके ऊपर बात करेंगे। चलो बच्चों, सबसे पहले एक कॉलेज, अब इसकी कोई ऑर्डर नहीं है लेकिन बेस्ट कॉलेजेस है, ठीक है। और यह हम लोग सीईटी से नहीं दे सकते, उसके लिए सीईटी होती है आपको, आ, इसकी लिंक भी प्रोवाइड करूंगा आपको, उसको सर्च करना पड़ेगा आपको कि कब है क्या है, ठीक है ना। अभी तक उसका कोई नोटिफिकेशन नहीं मिला। नेशनल डेयरी रिसर्च, इसको NDRI, national dairy research institute बोल के करनाल में एक कॉलेज है, बहुत बढ़िया और बहुत अच्छा कॉलेज है, बहुत ज्यादा फैसिलिटीज है बच्चों यहाँ पे, आप सोच भी नहीं सकते हो कि इतनी बढ़िया बढ़िया यहाँ पे फैसिलिटीज है। साथ में दूसरा जो कॉलेज है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये भी इंस्टीट्यूट ही बच्चों, मैंने लिखा नहीं, ठीक है ना, इंस्टीट्यूट हर टाइम लिखना, तो इसका लॉन्ग फॉर्म है आई ए आर एफ, है ना। तो ये जो है आपको इंडियन एग्रीकल्चर जो इंस्टीट्यूट ऑफ ये है और ये दिल्ली में है, ये भी बहुत बढ़िया कॉलेज है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज होती है बच्चों। और यहाँ पे जो एमपीसी यूपीएससी की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए स्पेशल लाइब्रेरीज है, बुक्स अवेलेबल है, वाईफाई है, गर्ल्स हॉस्टल है, बॉयज हॉस्टल, सभी फैसिलिटीज है बच्चों यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में बच्चों university of agri science USA, USA मतलब आउट ऑफ कंट्री नहीं है, यूएसए मतलब यूनिवर्सिटी ऑफ एग्री साइंस है, ठीक है। इसमें बच्चों आपको बेंगलोर में कॉलेज मिलेगा, बहुत बढ़िया कॉलेज है, आप लोग विजिट कर सकते हैं। विजिट, विजिट मतलब ऑनलाइन ही करना है, मतलब गूगल पे जाके सर्च कर सकते हो, ठीक है। पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी PAU बोलते हैं इसको, लुधियाना में है ये कॉलेज, ये भी अच्छा कॉलेज है बच्चों, ठीक है। उसके बाद में central institute of fishery education, ये भी अच्छा कॉलेज है, मुंबई में अपने महाराष्ट्र में है, इसको भी आप लोग जाके देख सकते हो बच्चों। ये सभी जो कॉलेजेस है ये बेस्ट फाइव कॉलेज है, मतलब इससे भी अच्छे हो सकते हैं, ऐसे नहीं बोल रहा हूं मैं, लेकिन ये टॉप कॉलेज है मेरे हिसाब से, ये टॉप कॉलेजेस है और बहुत ही अच्छे कॉलेज है। रैंक वाइज नहीं दिया है मैंने, लेकिन यहाँ पे जो बच्चे सही में एग्री करना चाहते हैं और जो बच्चे खर्चा भी करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे दूर जाना है, महाराष्ट्र छोड़ के जाना है सभी कॉलेज में, महाराष्ट्र के कॉलेज तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूं। ये कॉलेज में बच्चों आप लोगों को ज्यादा फैसिलिटीज मिलेगी, अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा, साथ में बच्चों सही में एग्री कैसे करते हैं ये पता लगेगा। हम लोग भी कर सकते हैं, जैसे कि कोई एक छोटा सा कॉलेज है सेलेक्ट किया और एग्री कर रहे, क्या कर रहे हैं, एग्री कर रहे, कैसे कर रहे, खुद को भी पता नहीं है। ये ऐसे कॉलेज हैं भैया, ये टॉप मोस्ट कॉलेज है। यहाँ पे अगर आप लोग एक सेमेस्टर में कुछ भी पढ़ाई नहीं करोगे ना तो फेल हो जाता आदमी, और बहुत अच्छी फैसिलिटीज है, सही में एग्री क्या होता है पता लगता है, और वहां पे एक इन्वायरमेंट होने से आदमी सही एग्रीकल्चर ऑफिसर बनने के लायक बनता आदमी, है ना। तो इसलिए इसकी जो एंट्रेंस है बच्चों, ये एंट्रेंस उसकी प्राइवेट सीईटी होती है, कॉलेज हर इंस्टीट्यूट की अलग अलग सीईटी है, अपने महाराष्ट्र की जैसे सीईटी नहीं है, अलग अलग सीईटी है। इस सीईटी का नाम है, एग्जांपल देखो, ICAR, PAU, KEAM, EAM CET। तो बच्चों ये क्या है, कैसी सीईटी है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस पे जाके आपको ओपन करके देखना है। अभी तक उन्होंने कहा है पोस्टपोन की गई है, ठीक है, वहां पे मैंने चेकआउट किया है, पोस्टपोन हो चुकी है। कब है आप लोगों को सर्च करते रहना, वो लगे तो आप अपनी जो कॉपी करके व्हाट्सएप पे भेज लो आपने, और चेक करते रहना हमेशा हमेशा। उसके बाद में बच्चों बीएससी एग्री में जो करियर ऑप्शन है, कौन कौन से ऑप्शन है बच्चों, आप अपना बिजनेस कर सकते हैं, उसमें डेयरी है, है ना, वर्मी कंपोस्ट है, मतलब क्या है, डेयरी, डेयरी का बिजनेस कर सकते हो, बहुत अच्छा बिजनेस चलता बच्चों ये भी। ऐसा नहीं है कि सही में टेक्निकली कोई चीज करोगे ना तो बहुत बढ़िया, नहीं तो बोलेगे सर हमारे गांव में डेयरी है उसका कुछ भी फायदा नहीं, नहीं, जो सही में बहुत ही अच्छे जॉब होते हैं उसमें भी ऐसा नहीं, ये आप लोग बिजनेस कर सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट बच्चों, ये जो सेंद्रिय खत बोलते हैं हम लोग, है ना उसको। तो ये जो वर्मी कंपोस्ट है इससे भी बहुत बिजनेस, बड़ा बड़ा बिजनेस करते हैं कुछ लोग खेती में। जो वर्मी कंपोस्ट जो मिलता है हम लोगों को वो बहुत बड़े पैमाने पे कर सकते हैं आप लोग, उसमें लाखों करोड़ों रुपए भी कमा सकते हैं, लेकिन वो बिजनेस को सेटअप करते आना चाहिए, उतनी फैसिलिटीज आपके पास होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा बच्चों यहाँ पे नंबर दो जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, मेरे ख्याल से बच्चों जो एग्री वाले लोग हैं ना वो मैक्सिमम यहाँ पे एग्जाम की तैयारी करते हैं, सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं मैक्सिमम बच्चे मैंने देखा, एमपीएससी यूपीएससी। जैसे कि मैं आपको महाराष्ट्र का एक यूनिवर्सिटी का नाम लेना चाहता हूं, राहुरी, महाराष्ट्र का टॉप यूनिवर्सिटी राहुरी, पता है ना राहुरी। यहाँ पे जो जैसे कि चार यूनिवर्सिटी है, एक परभनी में, एक अकोला है, दापोली और एक राहुरी, पता है ना आपको, जो नगर डिस्ट्रिक्ट में। वहां पे बच्चे एमपीएससी यूपीएससी की इतनी तैयारी करते हो, इतना जबरदस्त इन्वायरमेंट है बच्चों कि आप सोच भी नहीं सकते, ठीक है। तो वहां पे जो एमएससी करने वाले बच्चों रात दिन वही पढ़ाई करते हैं, एमपीएससी यूपीएससी की तैयारी करते हैं। तो ऐसे यहाँ पे जो भी एग्री वाले बच्चे ज्यादा करके इसमें ही ये करते हैं। अब मैंने इसके पहले भी बीएससी करना है उसमें बताया था कि यहाँ पे बच्चों ये जो बैंकिंग है, बैंकिंग सेक्टर में आजकल ज्यादा बच्चे आ रहे हैं। क्यों आ रहे? हर बैंक को कंपलसरी एक पोस्ट हो गई है, उसका नाम है एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर। इनका काम होता है कोई जो फार्मर है उसको लोन देने का काम होता है, मतलब उसकी खेती सही में कैसी है, अच्छी है तो बहुत ज्यादा लोन देंगे, बहुत खराब है, है ना, सॉइल के ऊपर, मतलब उनकी जो खेती है उनकी क्वालिटी देख के उनको लोन पास किया जाता है। और उनके लिए एक ऑफिसर हर बैंक में आजकल है। जैसे कि मेरे खुद के रिलेटिव है, जैसे कि मेरा एक कजिन ब्रदर है, वो खुद agriculture field officer Nagar district में खुद वो जॉब कर रहा है। और दूसरा एक मेरा साला है, वो भी एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर बोल के काम कर रहा है परभनी डिस्ट्रिक्ट में, है ना, महाराष्ट्र के परभनी डिस्ट्रिक्ट, दोनों भी काम कर रहे हैं। और दोनों ने भी ज्यादा नहीं बच्चों, जैसे ही उनका कॉलेज खत्म हुआ चार महीने तैयारी की उन्होंने, और चार महीने के अंदर उनकी तैयारी होने के बाद, और कम परसेंटेज में लगते बच्चों, क्योंकि उनके पोस्ट ज्यादा है, क्योंकि इसके पहले पोस्ट नहीं थी, अभी पोस्ट भरनी है हर बैंक को, तो इसलिए उनका नंबर इजीली लगता है, ठीक है। डिफेंस में भी उनके लिए अपॉर्चुनिटी है बच्चों, उनकी एग्जाम की तैयारी करके आप लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम से जा सकते हो, आपका करियर बना सकते हो। उसके बाद में स्टेट Government Job है बच्चों, कौन कौन से, एग्री डेवलपमेंट ऑफिसर, एग्री का डेवलपमेंट ऑफिसर बोल के एक हर डिस्ट्रिक्ट को, है ना, डीओएस, ऐसे अलग अलग बहुत सारे ऐसे पोस्टिंग होती है। उसके बाद में एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर, ए बी होती है उनके लिए भी एमएससी होने के बाद कर सकते हैं। टेक्निकल असिस्टेंट बोल के पोस्ट है, ये भी आप बीएससी करने के बाद कर सकते हो। रेंज यहाँ पे फॉरेस्ट ऑफिसर, फॉरेस्ट ऑफिसर बहुत अच्छी पोस्ट है बच्चों, इसके लिए एक एग्जाम लेती है गवर्नमेंट और फॉरेस्ट ऑफिसर पूरा फॉरेस्ट उसके अंडर में आता है, बहुत बढ़िया ये भी अपॉर्चुनिटी है। सीड ऑफिसर मतलब सीड जो रहते हैं ना, जैसे कि हम लोग गेहूं के सीड्स ये सीड बनाते हैं ना, उनका ऑफिसर होता है। फील्ड असिस्टेंट मतलब फील्ड असिस्ट, असिस्टेंट भी होता है, ये भी है। टीचर बन सकते हैं बच्चों, प्राइवेट जो कॉलेजेस होते हैं उसमें भी गवर्नमेंट भी जॉब होते हैं, ऐसे कुछ नहीं है, बीएड भी कर सकते हैं। जर्नलिस्ट बन सकते हैं आप लोग, इससे ये भी अपॉर्चुनिटी है। एमएससी एग्री करके बच्चों आप लोग प्रोफेसर बन सकते हैं, उसमें आपको नेट सेट करना पड़ेगा, उसके बाद में आपको पीएचडी कर सकते हैं और ये जॉब ऐसे हासिल कर सकते हैं। अब बोलेंगे सर आपने तो 50 प्लस बोला, इसमें 50 प्लस तो नहीं है, तो इसके लिए आपको नीचे दी वाली जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस लिंक को आप लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। पूरे डिटेल्स में आराम से, कम से कम एक डेढ़ घंटा आराम से पढ़ना। मतलब जो चीज बच्चों, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, पढ़ते लेकिन समझ में नहीं आता। क्यों नहीं? क्योंकि वो पढ़ना इसलिए पढ़ते हैं, ऐसे मत पढ़ना, उसको मुझे गेन करना है, लेना है नॉलेज। मतलब वो नॉलेज किसी ने भी पूछा ना, भले फिर आपके भाई बहन कोई भी हो सकता है, तो उनको भी बताने में काम आना चाहिए ये नॉलेज। तो बच्चों इस वीडियो को आप लोगों ने जो देखा है, पहले इसकी स्क्रीनशॉट लो। चलो मैं बाजू में हट गया बच्चों, ठीक है, ओके, स्क्रीनशॉट ले रहे हो, होगी। चलो इसका मतलब बच्चों आप लोगों को ये स्क्रीनशॉट लेके पूरी Information कलेक्ट करो। आप लोग चाहते हो महाराष्ट्र की पढ़ाई करना चाहते हो या महाराष्ट्र में पढ़ाई एग्री करना चाहते हो, तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वो देखना बहुत जरूरी है। बच्चों पढ़ाई करते रहना है, अच्छी तरह से पढ़ाई करना, ठीक है। आपकी सीईटी की तैयारी करो, सीईटी के लिए महाराष्ट्र के एग्रीकल्चर कॉलेज क्या है उसके बारे में पूरा डिटेल्स है, तो शेयर करना है, लाइक करना है, नहीं तो सब्सक्राइब करना है। और best luck for your future select करते हो तो।